हेलो एब्रिवान आज मैं आप लोगों को चुहे की रेशिपी बना कर देखाऊंगा चुहे की फ्राय तो ये टाडिस्नाल फूड है सद्यों से आदिवासी लोग इसको खाते आ रहे हैं आदिवासी क्या, आज कल हर कई लोग इसके फ्राय बना कर खाने लगे हैं, जिनके मुह पर ये इसका फ्राय लगा है बो लोग इसे भोल नहीं पाए है तो चलते हैं आज हम बना के खाते हैं चुहे की फ्राय तो मैं जिस चुहे के बात कर रहा हूँ वो ओडिसा में उसे उत्तिल मुशा कहते हैं तो यह चुहे इस तरह यह खेत में रहते हैं खेत के उचि-उचि जगा पर अर यह जब खेती होती है दान की खेती यहाँ पर धेर सारे तो वो सभी को ले जाते हैं उनके होल के अंदर और वहीं से इसको रख कर खाते हैं और इसके अंदर की तरफ से इस सभी होल को वो चुहे बन कर देते हैं अंदर आराम से रहते हैं चुहे को पकड़ने के लिए ट्राप बिछाए जाते हैं या नहीं तो फावडा से उसके जो होल है उसको खोदना पड़ता है और जब मिल जाता है तो उसे आख से थुड़ा सा जलाए जाता है और उसे जलाने के बाद उसे अच्छी तरह धो लेना है देखे यह है वो उतल मुसा तो उसके मुँँ में जो दांत होते है उस दांत को निकाल लेते है उस जो दाथ होता है वो बहुत सर्फ होते है तो इसलिए इसका जो पेट होता है उसको भाड़ने में बहुत आसान होता है इसलिए इसका दात को निकाल लेते हैं और उसके बाद उसके पेट को इस तरह बाहर करके इसके जो इंस्टेस्टाइन होते हैं उस इंस्टेस्टाइन को निकाल लेना है उसमें काफी सारे वेस्ट होते हैं इसलिए इसको निकाल कर फेक देना है ये चुहे खेत में रहते हैं तो खेत में इस चुहे को धेर सारा आनाज खाने को मिल जाता है तो इसके सरीर में बहुत सारे फैट्स पाई जाते हैं इसलिए इस चुहे का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है इस चुहे का फ्रैव बना कर खाने में इस चुहे की इंटेस्टाइन को निकालने का बाद इसको छोटी-छोटी तुकड़े में काट लेना है एक छोटी सी कुलाडी की मदस से मैं इसका मांस जो इसका मेट बना रहा हूँ तो इस चुहे को छोटे-छोटे ऐसे तुकड़े करके काटने के बाद हम इसका फ्राय बनाएंगे इसलिए इसको छोटे तुकड़े में काट लेते हैं मिर्ची इटिंग चलेंज या चिली इटिंग चलेंज तो आप लोग बहुत सारे देखे होंगे पर ये पाली ये जो गोल मिर्ची है दिखिए ये मिर्ची गोल गोल है ये बहुत तिखी मिर्ची है आपको कोही भी इस मिर्च का चलेंज देखने को इटिंग चलेंज देखने को इस मिर्ची का कही पर भी नहीं मिलेगा ये बहुत तिखी होते हैं इसलिए इस मिर्ची की करके इसको काट लेंगे अब ये खाने में अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा तो देखिए ये वो दोनों चुहे की मांस है इसको इस तरह चुटी-चुटी करके काट रखा है और हम ओभन के उपर काड़ाई को गर्म कर लेते हैं इसमें थोड़ी सी ओयल डाल लेते हैं ये रिफाइन ओयल है तेल गर्म होने के बाद इसमें हम थोड़ी सी सर्सों यानि मस्टर को डाल लेंगे सरसोर डालने के बाद हम इसमें कटे हुए मिर्ची को डाल कर उसको थोड़ी से फ्राय कर लेंगे अब हम इसमें चुहे के मांस जो हमने काटे हुए रखेते उसको डाल लिये हैं अब हम इसको दो से तीन मिर्ची तक यसे फ्राय करेंगे अब इसमें डालना है अपनी स्वात की अनुसार नमक नमक डाल कर इसको 5-6 मिनित तक भैं करना है अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर यह टर्मरिक पाउडर है इसमें हल्दी डालने के बाद इसका कलर जो है लोक बहुत ही अच्छा दिखने लगेगा देखे मैं पास से दिखा रहा हूँ वा बहुत ही अच्छा दीख रहा है अब हम इसमें डालेंगे फूट कलर देखे ये फूट कलर है तो ये फूट कलर डाल कर इसको अच्छी तरह मिला लेंगे तो इसका जो लोग है वो बहुत ही जवर्दस दीखने लेगेगा मन तो करता है कि सब चेट कर खो जाओ क्या जवर्दस दिख रहा है वाँ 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 अब सम्बाला नहीं जा रहा मुझसे अब हम इसमें डालेंगे धन्या की पत्ते ये करिजंडरल लिप है तो इसका जो महग इसका जो खुस्पू होता है वो खाने को और भी ज़्यादा टेस्टी और भी ज़्यादा मज़दार पना देगा अब आएगा इसका मज़ा ये जो चुहे की फ्राय है ये पूरी तरह फ्राय हो चुकी है और ये खाने के लिए रड़ी है ये फाइनाल लोग है चिकन मटन तो बहुत खाई है पर इसका जो स्वात बहतरी नियत